नमस्ते बच्चों, कैसे हैं आप सब? तो हिंदी व्याकरण बाइब ब्रेन रूट सीरीज से हम करेंगे पाठ संख्या 21. समवाद लेखन समवाद का अर्थ हैं बातचीत, जो हम एक दूसरे से बात करते हैं हम दैनिक जीवन में एक दूसरे से बातचीत करते हैं बाते बताते हैं एक दूसरे से चीजों की जानकारी लेते हैं अगर हम बातचीत न करें तो कोई काम नहीं कर पाएंगे आओ देखें कि समवाद कैसा होता है हमने बताया कि समवाद में प्रश्न और उत्तर, सवाल और जवाब होते हैं प्रश्ण वाले शब्द की जगा उत्तर का शब्द लिख दो तो बातचीत हो जाती है एक छोटा सा समवाद देखो विमल सुनिए डाग घर कहा है? राही डाग घर स्टेशन के पास है विमल स्टेशन यहां से कितनी दूर है? राही स्टेशन यहां से लगबग तीन किलोमीटर दूर है विमल स्टेशन के लिए यहां से कौनसी बस मिलती है? राही स्टेशन के लिए यहां से नौ नंबर की बस मिलती है समवाद में हम हाँ नहीं वाले प्रश्न भी पूच सकते हैं विमल यह बस स्टेशन जाएगी? राही नहीं यह बस स्टेशन नहीं जाएगी विमल क्या स्टेशन वाली बस यहीं आएगी? राही हाँ स्टेशन वाली बस यहीं आएगी चलिए अब बताईए कि आपने इस समवाद से क्या पढ़ा क्या सीखा तुम इसी समवाद को कुछ अलग जानकारी के लिए बदल कर देखो तुम्हें Central Bank जाना है वहें जीवन अस्पताल के सामने है वहें वहां से 6 किलोमीटर है वहां बस नमबर 18 से जा सकते हो या ओटो रिक्षा ले सकते हो अब यही समवाद तुम करोगे एक महिला के साथ ठीक है बच्चों? तो ये आप स्वयम करेंगे हम अकसर एक दूसरे को जानने के लिए बातचीत करते हैं पाल लो तुम्हारे बराबर वाले घर में एक नया परिवार आया है तुम उससे दोस्ती कैसे बढ़ाओगे? तुम उससे उसके बारे में बातचीत करोगे? यहां हमने तुम्हारे लिए कुछ सवाल लिखे हैं तुम उनके उत्तर के साथ पूरा समवाद अपनी अभ्यास पुस्तिका में लिखो तुम्हारा नाम क्या है? फिर आप पुछेंगे तुम्हारी उम्र क्या है? तुम कहां रहते थे? तुम पहले कहां पढ़ते थे? तुम्हारे पिता जी का क्या नाम है? वे क्या करते हैं? तुम स्कूल कैसे आते हो? तुम्हारे कितने भाई बहन है? तुम शाम को क्या करते हो? तुम क्या खाना पसंद करते हो? तो इन में से कुछ सवाल या ये सभी सवाल आप सम्वात स्थापित करने के लिए कर सकते हैं आभार मिलते हैं नए पाठ के साथ